नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं beta blockers के बारे में। Beta blockers नाम तो आपने सुने होंगे और शायद आपको डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है beta blocker medication, तो इसी के कारण आप वीडियो को देख रहे होंगे। तो what is beta blocker? Beta blocker medicine क्या है, किस लिए प्रिस्क्राइब किया जाता है, और beta blocker मेडिसिन अगर हम लेते हैं तो कौन-कौन सी चीज़ को ध्यान में रखना है beta blocker मेडिसिन लेने के टाइम पे, और beta blocker मेडिसिन लेने का और तरीका क्या होना चाहिए, ये सारे चीज़ हम इस वीडियो में डिस्कस जरूर करेंगे। तो पहली बात तो है beta blocker मेडिसिन है किस चीज़ के लिए। Beta blocker मेडिसिन होता है, बहुत सिंपल वर्ड में अगर कहें तो blood pressure मेडिसिन, मगर high blood pressure को कंट्रोल करने के लिए beta blocker दवाई दिया जाता है। तो beta blocker दवाई का काम यह होता है कि आपकी बॉडी का जो blood pressure है वो कम हो जाए। तो blood pressure कैसे कम होगा? ऑब्वियसली blood pressure कम होने का दोनों तरीका होता है। एक तो है आपकी हार्ट, जो हार्ट पंप करता है ब्लड को, और हार्ट एक पंप मशीन है, जैसे कि पंप मशीन घर में रहता है, फ्लैट्स में रहते हैं, जो पंप करके, अ, ब्ल-, अ, वो, पानी को पहुंचाता है अलग-अलग जगह। तो बॉडी के अंदर भी, भी हार्ट है जो ब्लड को पंप करके अलग-अलग शरीर के हिस्से में पहुंचाता है। तो हार्ट की पंप करने का ये जो प्रेशर, जो पंप का ये जो रेट है, इसको स्लो कर देना है। और इसको स्लो कर दे तो ऑटोमेटिकली कम ब्लड पंप होगा, कम ब्लड पंप होगा तो ब्लड का जो प्रेशर है, जो प्रेशर आर्टरी के दीवार पे ब्लड एग्जर्ट करता है, वो प्रेशर भी कम हो जाएगा। तो ये एक तरीका है। दूसरा तरीका हो सकता है कि जो, जो ब्लड वेसल है, जो पाइप जैसा स्ट्रक्चर्स है बॉडी के अंदर, ये पाइप को आप डाइल्यूट कर दो, मतलब इसका जो डायमीटर है उसको बड़ा कर दो, चौड़ा कर दो, तो क्या हो जाएगा, ज़्यादा, अब पाइप अगर आप थिन दुबला सा पाइप लोगे तो उसके अंदर ज़्यादा प्रेशर से पानी आएगा। पाइप को बड़ा कर दो, ऐसे ऐसे थिक कर दो, तो पानी का जो फोर्स है वो कम हो जाएगा। सेम थिंग ब्लड का जो वेसल है, ब्लड वेसल्स, उसके जो डायमीटर है उसको थिक कर दो, उसको, उसको ऐसे बढ़ा दो, जिसको हम डायलेशन कहते हैं। तो ब्लड वेसल्स को डायलेट कर दो, उससे भी blood pressure जो है कम हो जाता है। तो ये दोनों तरीके ही हम आजमाते हैं। अब beta blocker जो है दोनों प्रोसेस को ही अंजाम दे सकता है, क्योंकि beta blocker जो है पर्टिकुलरली एक हार्मोन बॉडी के अंदर हमारे हैं, उस हार्मोन को प्रिवेंट करता है, उसको कहते हैं हम adrenaline हार्मोन, या फिर उसको हम ये भी कहते हैं एपिनेफ्रिन हार्मोन। एक ही चीज़ का नाम है एपिनेफ्रिन या फिर adrenaline. ये adrenaline हार्मोन कहाँ से सिक्रीट होता है? हमारे बॉडी के अंदर किडनी है, किडनी जो पीछे यहाँ पर रहता है इसी हिस्सा में, तो जो किडनी के ऊपर एड्रेनल ग्लैंड होता है, वो एड्रेनल ग्लैंड से ये adrenaline हार्मोन जो है वो सिक्रीट होता है, वो बाहर आता है। अब ये adrenaline हार्मोन का काम होता है कि blood pressure, मतलब नॉर्मली बॉडी के अंदर blood pressure को मेंटेन करके रखना। अभी क्या होता है कि ये beta blocker, याद रखना टर्म ब्लॉकर, मतलब ये किस चीज़ को ब्लॉक कर रहा है, प्रिवेंट कर रहा है, रोक रहा है। तो किस चीज़ को? Adrenaline की फंक्शन को।
एपिनेफ्रिन की फंक्शन को। तो यही काम है, ये एपिनेफ्रिन और adrenaline का जो रोल है उसको बंद कर देगा, उसको उसको रोकेगा, उसको ब्लॉक कर देगा, इसीलिए हम इसको beta blocker कहते हैं। अब ये beta blocker मेडिकेशंस पता तो चल गया आपको beta blocker क्या है, किस लिए दिया जाता है, राइट। अभी देखो कि beta blocker क्यों दिया जाता है, हाइपरटेंशन जो high blood pressure होता है उसके कारण दिया जाता है। अभी आप पूछोगे कि हाइपरटेंशन पेशेंट में beta blocker लेंगे तो ठीक हो जाएगा, मैं कहूंगा नहीं। Beta blocker हर एक पेशेंट को नहीं दिया जाता है, क्योंकि देखो beta blocker तो हार्ट को भी टारगेट कर सकता है, ब्लड वेसल्स को भी टारगेट कर सकता है। अब कौन सा beta blocker देना है डिपेंड करता है आपके हेल्थ कंडीशन के ऊपर, जो आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे, उसी के बाद आपको beta blocker प्रिस्क्राइब कर दिया जाएगा। अब कुछ कुछ टाइम पे सिर्फ और सिर्फ beta blocker लेने से ही blood pressure जो है वो कंट्रोल में नहीं आता है, हमें कुछ दूसरा मेडिसिन भी लेना पड़ता है अलॉन्ग विथ beta blocker. तो वो दूसरी मेडिसिन जो है वो भी beta blocker के साथ चाहिए कि आपके blood pressure को कंट्रोल करें। ऐसा नहीं कि सिर्फ beta blocker ले लिया बस मेरा blood pressure रेगुलेट हो गया, बिल्कुल नहीं। जनरली बहुत सारे टाइम पे यही होता है कि मल्टीपल मेडिसिन का थेरेपी एक साथ चलता है। अब तीसरी चीज़ है beta blocker को लेकर सबसे महत्वपूर्ण बात इस video में कि beta blocker दवाई लेने की जो प्रक्रिया है बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना है। देखो beta blocker दवाई अगर प्रिस्क्राइब आपको किया गया है तो आप नॉर्मली जैसे प्रिस्क्राइब किया गया वैसे लो, मगर beta blocker दवाई लेना बीच में आपको बंद नहीं करना है। अगर आप सडनली beta blocker दवाई लेना बंद कर दें तो बहुत दिक्कत हो सकता है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना कि अगर आप beta blocker दवाई ले रहे हो तो वो आप धीरे धीरे बंद करें, आपके डॉक्टर के साथ कंसल्ट करके बंद करें। दूसरी चीज़, beta blocker दवाई लेने के साथ साथ कुछ कुछ चीज़ें हैं जो बदल जाता है, मतलब हो सकता है कि सडनली वेट गेन हो, ठीक है, ये एक सिम्टम, ये एक, एक side effects हो सकता है beta blocker का। और beta blocker लेने के साथ साथ ऑटोमेटिकली जो ब्लड फ्लो है वो कम होने लगेगा, तो उसके कारण हो सकता है कि ज़्यादा मात्रा में हो गया तो आपको फैटीग मतलब टायर्डनेस लगे, ऐसा लगे कि आप वीक हो रहा हो रहे हो, आपकी एनर्जी नहीं लग रहा है, ये सारी चीज़ भी हो सकता है। आप डॉक्टर के साथ बात करो कि ये हो रहा है तो वो चेंज करके दें। और एक बात, beta blocker लेने के टाइम पे कुछ कुछ सिम्टम, जैसे किसी को अगर डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ पेशेंट्स में एक चीज़ कॉमन होता है कि हार्ट बीट फास्ट होता है उनका, ये डायबिटीज़ का एक सिम्टम भी कहा जाता है। मगर आप कोई beta blocker लेता है, डायबिटीज के फिर भी beta blocker लेते हैं, तो क्या होगा, वो जो हार्ट बीट फास्ट होना चाहिए वो नहीं होगा। तो अगर कोई डायग्नोस करने जाए कि हार्ट बीट को देख के कि उन इंसान में डायबिटीज़ है या नहीं, उसको हम डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो अगर कोई डायबिटिक इंसान beta blocker ले रहे हैं तो याद रखना कि वो डायबिटिक का जो सिम्टम है वो सामने नहीं आ पाएगा। तो उसके हिसाब से अगर आप डायबिटिक हो फिर भी beta blocker ले रहे हो तो आप रेगुलरली घर पे ही अपना ब्लड शुगर टेस्ट करें, अदरवाइज आपको पता नहीं चलेगा कि आपका ब्लड शुगर बढ़ा है या नहीं। ये भी चीज़ आपको याद रखना है beta blocker ट्रीटमेंट के अंदर।
बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो beta blocker को लेकर रेगुलर ट्रीटमेंट में मौजूद है, रेगुलर ट्रीटमेंट करते हैं, चल रहा है उनका ट्रीटमेंट, ऑलवेज गुड, सडनली बंद मत कीजिए। और डायबिटिक हैं तो रेगुलर ब्लड शुगर जो है चेक कीजिए। अब लास्ट थिंग, beta blocker किस लिए दिया जाता है? जैसे मैंने बताया आपको, high blood pressure को रिड्यूस करने के लिए, घटाने के लिए। हार्ट अटैक पेशेंट्स में ये दिया जाता है, heart failure पेशेंट में ये दिया जाता है। और क्यों दिया जाता है? एंजीना, जो पेन होता है चेस्ट में, यहाँ पर जो एंजीना पेक्टोरिस भी कहा जाता है, वो एंजीना पेन में भी beta blockers दिया जाता है। उसके साथ साथ आ, कुछ सिचुएशंस जहाँ पर आ, अपनी हार्ट ओवर आ, मतलब ओवर वर्क कर रहा है, ज़्यादा ओवर काम कर रहा है ज़रूरत से, वहाँ पे भी beta blockers जो है वो दिया जाएगा। सबसे जो कॉमन कारण है उसके उसके लिए beta blocker दिया जाता है वो होता है इरेगुलर हार्ट रिदम, जिसको हम एरिथमिया कहते हैं, कार्डियक एरिथमिया। जो हो सकता है कि हार्ट रिदम बढ़ गया या फिर घट गया, तो दोनों कारण भी कार्डियक एरिथमिया में ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। कुछ कुछ माइग्रेन अटैक की पेशेंट में भी beta blocker प्रिस्क्राइब किया जाता है। अभी बात कर लेते हैं कि beta blockers की side effects क्या है। मैंने आपको बताया कि beta blockers कंटिन्यूअसली लेने पर कोल्ड हैंड एंड फीट हो सकता है, मतलब हाथ की इस जगह और पैर के भी निचले हिस्से में ठंड रहना ज़्यादा देर तक, ये महसूस हो सकता है, एक नमनेस सा महसूस हो सकता है। दूसरी चीज़ हो सकता है वेट गेन, आपको वेट गेन हो सकता है, ये कॉमन साइड इफेक्ट है। और अनकॉमन साइड इफेक्ट में ये आता है कि डिप्रेशन, डिप्रेशन और anxiety भी ट्रिगर हो सकता है, बहुत बहुत रेयरली ये चीज़ हो सकता है। तो ये सारे चीज़ हो गया beta blocker मेडिकेशंस के बारे में। तो अगर आप या आपके परिवार के कोई कोई इन, मेडि, ये beta blocker मेडिकेशंस में हैं तो आप ये सारे चीज़ याद रखना। और अगर सारी चीज़ को याद रख के मेडिसिन को अगर आप ठीक टाइम में एडमिनिस्टर करें, ठीक तरीके से एग्जिट करें, तो कोई दिक्कत नहीं आएगा। So that's all about beta blockers. अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को, और फ्यूचर में कौन से वीडियो आपको देखना है प्लीज़ मेंशन करें in the comment section. Thank you, bye.